नमस्कार, मैं हूँ शालू बत्रा और आप देख रहे हैं Pal Pal. हरियाणा में अब मकान चाहने वालों के साथ नहीं कर पाएँगे मनमानी। प्रदेश के मुख्यमंत्री ने आज हरियाणा रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी पंचकूला और गुरुग्राम की वेबसाइट जारी करते हुए यह बात कही। उन्होंने कहा कि पहले बिल्डर 30-30 वर्ष तक मकान लेने वालों को मकानों का कब्जा नहीं देते थे, मगर अब उन्हें पहले कंप्लीशन सर्टिफिकेट लेना होगा, तभी वे हरेरा की परिधि से बाहर हो पाएँगे। मुख्यमंत्री ने यह भी बताया कि हरेरा का मुख्यालय करनाल में स्थापित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पंचकूला में दी जाने वाली शिकायतों के निर्णय से असंतुष्ट हितधारकों के लिए अपील प्राधिकरण का गठन किया गया है। इसका मुख्यालय करनाल में होगा। देखिए चंडीगढ़ से Pal Pal के लिए खास रिपोर्ट।
अब इस चीज़ को और ज़रा फास्ट करना है, क्योंकि हम पता है, हम देखते हैं सरकारी सिस्टम में लेथार्जी होना, स्लो उसका वर्किंग होना, करप्शन होना, ये बड़ी सामान्य बातें हैं। अब इनको कैसे ठीक किया जाए, तो हम पहले दिन से लगे हैं कि हम सिस्टम को ट्रांसपेरेंट कैसे करें, फास्ट कैसे करें और किस प्रकार से करप्शन को दूर करें। तो हम लोगों ने, आपको ध्यान में होगा कि 25 दिसंबर 2014 हमारा जो पहला ही साल था, यानी दो महीने के अंदर अंदर हमने गुड गवर्नेंस डे मनाया था। तो गुड गवर्नेंस डे को उस दिन हमने ई रजिस्ट्रेशन का पहला कार्यक्रम शुरू किया था। उसी में से आगे बढ़ते बढ़ते आज सैकड़ों सर्विसेज ऐसी हैं जो ऑनलाइन हम सरकार के डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की आज भी दे रहे हैं और अभी भी चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। हमारा अंत्योदय सेल है, सरल का काम है, अगर ई ई गवर्नेंस के नाते से जो ग्राम सचिवालय हैं, नीचे के नीचे लेवल पर एक शहर में या एक गांव में हमारी सेवाएं नीचे तक ऑनलाइन पहुँचें, इस सिस्टम में आगे बढ़ रहे हैं। उसी कड़ी में आज का ये एक कदम ये रखा है कि एक वेबसाइट रेरा के माध्यम से ये लॉन्च जो की गई है, इसके अंदर आ, अभी तक जिन लोगों को लगता था मैं अपनी कंप्लेंट को ठीक से लिखवा नहीं पा रहा, रजिस्टर नहीं करा पा रहा, उसको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अपना घर बैठे बैठे कंप्लेंट करेगा, उसको ट्रैक करेगा, उसको सारी जानकारियाँ उसमें मिलेंगी और फास्ट तरीके से वो आगे बढ़ पाएगा। और जो ये समस्याएं हैं उन समस्याओं को हल करने के लिए उसकी और भी कोई चीज़ निकलती है, उसकी जो शंकाएं रहती है हमेशा, शंकाएं उसकी समाप्त होंगी। एक ट्रांसपेरेंट तरीका जब होता है, सबको लगता है कि अगर मानो फॉल्ट उसका अपना भी है, उसको कोई बात की समझ नहीं है, तो वो एक ट्रांसपेरेंट तरीके से समझ जाता है कि ये बात केवल मेरे लिए नहीं है, ये पूरे सेक्टर के लिए है। तो पूरे सेक्टर में जो लागू होगी उसको समझ ही लेगा, वरना तो हर किसी को शंका होती रहती है कि शायद मेरा पैसा ज़्यादा खर्च हो गया, मैं कहीं फंस गया, मुझे कहीं बहकाया जा रहा है, मुझे मेरी नॉलेज की कमी के कारण से मुझे लूटा जा रहा है। तो वो एक दूसरे को शंका चलती रहती थी। बिल्डर्स जो हैं उनकी कठिनाई क्या होती थी कि वो एक बार लाइसेंस लेते थे, लाइसेंस लेने के बाद फिर कभी उनका ठीक उनको बिल्डिंग उनकी बनी नहीं, बिल्डिंग बन गई तो उनका लाइसेंस समाप्त हो गया, फिर उसका रिन्यूअल नहीं हुआ, रिन्यूअल होने के बाद फिर उनको कभी ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट है तो कभी कंप्लीशन सर्टिफिकेट है तो कभी इंटरेस्ट है तो कभी पेनल्टी है तो कभी ये झगड़े वो झगड़े, ये सब चलते रहते हैं। उस सारे को ठीक करने के लिए ये जो एक हमारी जो डिपार्टमेंट है उसमें से एक ट्रांसपेरेंट तरीका लाने के लिए आज जो वेबसाइट का जो आज शुरुआत की गई है, मैं डिपार्टमेंट को खास करके गुप्ता जी को, खंडेलवाल जी को, उनको बधाई देता हूँ कि इन्होंने कड़ी मेहनत करके और एनआईसी के लोगों ने इसमें पूरा सहयोग किया। एनआईसी के लोगों ने इस वेबसाइट को तैयार करने में बड़ी भूमिका निभाई है। जितनी भी आवश्यकताएं थी वो इसके अंदर इन्होंने डाल करके इसको पूरा किया है।